नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। सीवान के पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी इस बार निर्दलीय तौर पर सीवान लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ रही हैं। बताते चले कि Heena शहाब के चुनाव लड़ने से कहीं ना कहीं आरजेडी का जो परिवार है, Lalu परिवार, वो बिल्कुल टेंशन में होगा। और ये उनके समर्थक बता रहे हैं कि इस बार Heena शहाब निर्दलीय हैं, ऐसे में कई सीटों पर इसका सीधा असर पड़ेगा। समर्थकों का मानना है कि Lalu यादव और उनके पूरे परिवार ने Heena शहाब को इग्नोर किया और इसका खामियाजा इस बार तो मिलेगा ही, लेकिन आने वाले 2025 के भी विधानसभा के चुनाव में इसका सीधा असर लगेगा। आपको बताते चले कि Heena शहाब जिस तरीके से आ, सीधे तौर पर जब सीवान में एक सभा कर रही थी और उसमें सी उन्होंने कहा कि आ, जिस आ, पार्टी को मेरे पति ने सींचने का काम किया, ज़मीन से आसमान तक पहुंचाने का काम किया, उन लोगों ने मुझे इग्नोर करने का काम किया। तो कहीं ना कहीं यह तो जिस जिस तरीके से Heena शहाब अब धीरे धीरे खुलकर अपनी बातों को रख रही हैं, ऐसे में आ, जो आरजेडी के लोग हैं उन्हें कहीं ना कहीं डर जरूर सता रहा है। तो आपको बताते चले कि जिस तरीके से गोपालगंज का उपचुनाव हुआ या फिर कुढ़नी का जो उपचुनाव हुआ, उसमें सीधे तौर पर असर देखने को मिला। महज थोड़े ही वोट से आरजेडी के कैंडिडेट को वहां पर हार का सामना करना पड़ा। लोग बताते हैं कि अगर Heena शहाब वहां पर चली गई रहती तो शायद वो हार नहीं होती। और इसी को लेकर के जिस तरीके से Heena शहाब इस बार निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं, उसके कई मायने हैं। पहले तो ये है कि Heena शहाब के लोगों का कहना है कि तीन बार से आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ी और स्वर्ण जो वोट है वो थोड़ा बहुत साथ में आता था। आरजेडी का टिकट मिलने के कारण वो साथ में वो लोग नहीं आते थे और इसको लेकर के जो बेस वोट था वो भी जो एमवाई समीकरण की बात होती थी उस समय यहाँ पे यादव कोई भी कैंडिडेट आ जाते थे और समीकरण यहाँ पर बिल्कुल टूट जाता था। लेकिन इस बार जिस तरीके से Heena शहाब बिल्कुल एक निर्दलीय के तौर पर चुनावी मैदान में आई हुई हैं, उनका सीधे तौर पर जो बयान आया था कि सभी रंग हमारे हैं और सीवान के लोग भी हमारे हैं, और ऐसे में उनके समर्थकों का मानना है कि स्वर्ण वोट जो है वो बिल्कुल Heena शहाब के साथ जाएगा। लेकिन सवाल है कि एनडीए के भी उम्मीदवार हैं विजय लक्ष्मी कुशवाहा और आरजेडी के भी उम्मीदवार हैं अवध बिहारी चौधरी, और ऐसे में Heena शहाब इस बार आरजेडी से अलग होकर के चुनाव लड़ रही हैं। कितना फ़ायदा Heena शहाब को मिलेगा, कितना Heena शहाब के चुनाव लड़ने से महागठबंधन को नुकसान होगा, यह सब कुछ आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन सीवान की जो सीट है लोकसभा और यहाँ की जो जनता है वो बिल्कुल सभी को देख रही है, समझ रही है और साइलेंट है। साइलेंट वोटर जो होते हैं वो बिल्कुल आने वाले समय में अच्छा फैसला लेते हैं और सिवान की जनता भी शायद इस बार कुछ अच्छा निर्णय लेने वाली है, क्योंकि धुआंधार जो बल्लेबाजी चल रही है तमाम जो भी प्रत्याशी हैं सभी प्रत्याशियों का, और ऐसे में अपने अपने जीत के तो सभी लोग दावे कर रहे हैं। सवाल यह है कि क्या Heena साहब इस बार निर्दलीय सभी लोगों का मत हासिल कर लेंगी? क्या इनके चुनाव लड़ने से Lalu परिवार भी टेंशन में है? क्या Heena साहब के चुनाव लड़ने से सिवान, छपरा, गोपालगंज या फिर जो आसपास की जो सीटें हैं उस पर भी असर पड़ेगा? ये सब कुछ जो चीज़ें हैं, तरह तरह की जो चर्चाएं हैं, ये मार्केट में हो रही है। हालांकि जनता को फैसला लेना है कि सिवान का सांसद किसे बना करके सदन में भेजने का काम करेगी, लेकिन इतना तो जरूर है कि Heena साहब के निर्दलीय चुनावी मैदान में आ जाने से Lalu यादव की टेंशन बढ़ गई है और वो सोच रहे होंगे कि आखिरकार Heena साहब क्या कुछ कर सकती हैं। ATN LIVE के लिए चंदन कुमार, सिवान।